पहले राकेश टिकैत ने एक महापंचायत की, फिर जींद में महापंचायत, उसके बाद जयंत चौधरी ने महापंचायत की। तो क्या इन महापंचायतों के जरिए वाकई किसान आंदोलन की रूपरेखा तय हो रही है या फिर उत्तर प्रदेश की राजनीति को एक नई दिशा देने की कोशिश आप देख रहे हैं इसको?
सरदाना जी, मैं आपसे थोड़ा बस मुझे जो बाकी वक्ताओं का थोड़ा सा उनका आधा समय दे दीजिए। पहले तो मैं ये करेक्ट कर दूं, मैं राकेश टिकैत के साथ नहीं रहा। राकेश उस टाइम दिल्ली पुलिस की नौकरी करता था, मैं इनके पिताजी का सहायक था, वो मेरे पिता तुल्य थे, मैं उनके संतानवत था।
जी जी।
दूसरी बात यह है, उन्नीस सौ अट्ठासी का अखिलेश जी बैठे हैं, जरा करेक्ट कर लें, उन्नीस सौ अट्ठासी बोट क्लब का आंदोलन सबसे बड़ा आंदोलन था आज तक के इतिहास का। पहली बार किसान ने दस्तक दी थी सरकार के दरवाजे, पहली बार दस्तक देने की कोशिश करी थी। और साहब उसमें क्या हुआ, कांग्रेस की सरकार ने, उस टाइम कांग्रेस की सरकार थी, हमारे खाने की लाइनें तोड़ दी थी, लोनी बॉर्डर पे गोली बजी थी, जो ट्रैक्टर खाना लेकर आ रहे थे वे उनका मर्डर हुआ था पुलिस के द्वारा, उसमें बहुत सारे लोग इंजर्ड हुए थे। ये अपनी याददाश्त में रखें। नौ तारीख को, इस नौ तारीख को प्रियंका जी आ रही है, सुना मैंने, मुजफ्फरनगर, वहीं तितावी वो बगरे के पास गांव है कुटबा, राजेंद्र शहीद हुआ था कुटबे का, प्रियंका जी वहां जाके माफी मांगना। आगे अब आपका सवाल रहा पंचायतें दौर ये वो, देखिए वे बात रही नहीं, क्या किसको कहें, रोज आ रहे हैं। ये जयंत जी तो अभी बताने लगे थे कि लठ लग गई, फिर उसमें सिंपैथी वेव आ गई, राकेश जी रो दिए, जींद में पंचायत होगी और हो गया। आपको सरदाना जी बेहतर मालूम है, यहाँ मेरे से वरिष्ठ लोग बैठे हैं, इन्हें सबको पता है हरियाणा का दर्द कुछ और है। हमारे यहाँ रिवाज जो है गांव में, जब बहू को कुछ कहना हो तो लड़की को कहा जावे। हरियाणा का जो दर्द है वो आपको मालूम है कि हरियाणा का दर्द क्या है, उस पर मैं विस्तार से नहीं कह सकता, मैं नेता तो हूं नहीं, मैं किसान के दर्द की बात बता रहा हूं। ये कहीं पंचायत कर लो, कहीं अपनी राजनीति कर लो, कुछ भी कर लो। राकेश जी दो चुनाव लड़ चुके हैं, पूरे जोर से लड़ चुके हैं और चौधरी साहब की मौजूदगी में। चौधरी साहब के बाद क्या कर लेंगे, वहां तो जो कुछ था चौधरी साहब का ही था। ये कील गाड़ क्या कह रहे हैं कि तुम कील गाड़ रहे, हम अनाज पैदा करेंगे। देखिए, हम अनाज का कमर्शियल उत्पादन मुजफ्फरनगर में नहीं होता, हम काम चलाऊ गेहूं पैदा करें, हम गन्ना पैदा करने और आलू करने वाले, सरसों वाले हैं। अनाज की बात राकेश जी खामे खा कर रहे हैं, हम इतना कंट्रीब्यूट नहीं करते, हम काम चलाऊ अनाज पैदा करें। रही बात आगे की, ये दिल्ली में धरना दे के बैठ जाओ या कहीं और धरना दे के बैठ जाओ या कुछ कर लो। देखो साहब, हम तो एक बात जाने, किसान को अन्नदाता कहा जा, अन्नदाता तो है ईश्वर, लेकिन किसान को अन्नदाता कहा जा, और किसान अन्न भी पैदा करे और भाई वे संतान पैदा करे जो सीमा पर लड़े। ठेकेदार नहीं पैदा करते हम, हमारे यहाँ ठेकेदार पैदा नहीं होता, ना परंपरा ठेकेदारी की।
कि ठेकेदार पैदा कर दिए। ठेकेदार तो और हैं, वे करें ठेकेदार पैदा। हमारा निवेदन केवल इतना है कि राकेश जी से भी निवेदन है, हमारे छोटे भाई के बराबर है, हम तो इसके इनके पिताजी को अपने पिता के समान मानते थे। भाई अभी कुछ नहीं बिगड़ा, जो कुछ बात बिगड़ रही वापस आ जा और आके बैठ के बात कर ले। हर लड़ाई में हर लड़ाई में युद्ध विराम होता। इराक ईरान में कई साल लड़ाई हुई, युद्ध विराम होता रहा। अभी यमन में लड़ाई चल रही, वहां भी युद्ध विराम हो जा है। युद्ध विराम करके घर आ जा और दोबारा सोच, क्या खोया, क्या पाया, क्या नुकसान, क्या फायदा। कभी भी इतिहास में वो लोग जीतते हैं जो दो कदम आगे और एक कदम पीछे, वो जीतते हैं। और जो लोग एक कदम आगे बढ़ा के पीछे नहीं हटते, केवल एक लाइन लिखी जा कि बहादुरी से लड़े और शहीद। जी सरदाना जी,
आपकी बातों से लगता है कि आप इन बिलों के समर्थन में या विरोध में?
मैं बिलों के समर्थन मैं बिलों के समर्थन में हूं। इसमें ये जो खेती करने वाले, ये जो दिल्ली में रहने वाले हैं ना, ये जो दिल्ली में रहे हैं, जिन्हें दर्द नहीं पता, मुझे पता कि ये एक नमूना है सरदाना जी, केवल एक नमूना। सवा लाख कुंटल गन्ना इस मौसम, सवा लाख कुंटल गुड़ इस मौसम तक केवल कोल्ड स्टोर पर गया था पिछले साल। अब की बार ढाई लाख से ऊपर जा चुका, तीन लाख कुंटल से ऊपर जा चुका, क्योंकि मंडी समिति का शुल्क खत्म हो गया। वो किसान को फायदा जा रहा है। मैं इसके समर्थन में हूं। ये मंडी समिति वाले शिकारी कुत्ते की तरह ट्रैक्टर की ट्रॉलियों पड़ा करे थे, शिकारी कुत्ता जैसे पड़े नहीं, ये शिकारी कुत्ते की तरह पड़े थे मंडी समिति वाले। अब कहनी कोई चू कर रहा ना, किसी कोई ट्रॉली रोक रहा। अन्य हमारा गुड़ कहीं बाहर जावा था, गुड़ पे टूट के पड़े थे, ट्रॉली में चालीस हजार लाओ, तीस हजार लाओ। हमें फायदा महसूस अभी हो रहा, इन दिल्ली वालों कद को महसूस हो गए तो दिल्ली वाले जाने। दूसरी बात यह है जी सरदाना जी, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग बता मैं। हाँ जी सरदाना जी,
सुन रहे हैं सुन रहे हैं आपकी बात सुन रहे हैं सब लोग।
कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पे जोर दे रखा। हम तो गन्ना कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पे रहे, जो समिति को देवे समिति मिल को देवे। हमारी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग तो पहले से हो रही, हमें इसमें क्या नया आ रहा है। और रही बात एम एस पी की, मैं इकट्ठी निपटा दूं। एम एस पी कंपलसरी कल के क्वालिटी की गारंटी कौन देगा, ये बता दो मुझे तो कोई। भाई क्वालिटी गारंटी कौन दे, कौन देगा गारंटी, क्वालिटी गारंटी?
पुष्पेंद्र जी, हम्म पुष्प आपकी आपकी बातों का जवाब लेता हूं पुष्पेंद्र जी से। पुष्पेंद्र जी बोलिए, अब ये भी किसान है या इनको भी खारिज कर देंगे कि भाई इनको नहीं पता?
नहीं नहीं देखिए चौधरी, अब मेरी हाँ हाँ
देखो जी, बात सुनो बात सुनो, कुर्ता पजामा जो पहन ले, जो एक बिरादरी पैदा हो गया वही किसान है, चाहे खेती करे या ना करे।
ठीक, बोलिए पुष्पेंद्र जी, अब जवाब दीजिए उनकी बात का।
देखिए चौधरी साहब की बात का सम्मान करते हुए केवल ये कहना चाहता हूं कि एम एस पी की गारंटी वाली जो बात कही जा रही है, जो प्रमुख मांग है, क्या इन्होंने मान ली?
नहीं मानी। दूसरा, जो बिलों को वापसी वाली बात है, क्या इन्होंने मान ली? नहीं मानी। सस्पेंड करने की जो बात कही है इन्होंने कही है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने वो पहले ही कर दी थी। इन दो मांगों को लेकर आंदोलन हो रहा है। इसमें हमने बार बार कहा था कि यदि एम एस पी की गारंटी वाला बिल अलग से लियाया जाए तो किसानों को दूसरी बात पे समझाना आसान हो सकता है कि कुछ अमेंडमेंट्स के साथ आप मान जाएं। ये बात हम पहले से ही स्टैंड क्लियर मैं अपना कर दूं, ये हम कहते रहे। लेकिन जब ये अड़ गए तो किसान भी अड़ गए कि ठीक है भैया, जब इसमें चार पैबंद लगने ही लगने हैं इस कमीज में, तो इस कमीज को नई नहीं लाए हैं, इसको वापस ले लो।